गुड मॉर्निंग UKG क्लास आज बेटा हम करेंगे उ की मात्रा बड़े उ की मात्रा जैसे ये लिखा हुआ है क क पे लगी उ की मात्रा तो बन गया कू तो चलिए हम लिखेंगे अब ठीक है? कम ओन, लेट्स राइट सबसे पहले हमने लिखा क क क पे लगी उ की मात्रा देखो उ की मात्रा कैसे बनानी है? नीचे से गोला और फिर उसकी पूँच कू नेक्स्ट हमने लिखा ख ख पे लगी उ की मात्रा तो ये हमने लगाया उ की मात्रा खू तो स्क्यूप पर हमने स्लीपिंग लाइन बनाई तो ये बन गया खू फिर हमने लिखा ग ग़ पे लगी उ की मात्रा गू फिर हमने लिखा घह से घर घह से घड़ी फिर उ की मात्रा देखो उ की मात्रा कैसे लगेगी? नीचे से ऐसे गोला, और फिर ये नीचे ऐसे गया, ये बना गू, तो क, ख, ग, घ, पे अपनने उकी मात्रा लगा दी, अब हम बनाएंगे च, पे, so let's see now, हमने लिखा च, च पे देखो, उकी मात्रा कैसे लगाई, ये गोला बनाया, और ऐसे, ये बना चू, फिर हमने लिखा च, च पे लगी उकी मात्रा, एकी बार में मात्रा बनानी है, चू, ज, ज़ पर लगी उकी मात्रा, यहां से खुमा के ऐसे जुँ नेक्स हम लिखेंगे ज़ से ज़ंडा, यह हमने लिखा ज़ से ज़ंडा ज़ से ज़ंडा की जो पीछे की लाइन है, उस पर हम लगाएंगे मात्रा जु च च ज ज ज तो यह बन गया चु चु जु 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 इसी प्रकार हमने लिखा त, त पर लगी उकी मात्रा ठ, ठ पे लगी उ की मातरा, ठ, ठ पे लगी उ की मातरा, डू, ध से धकन, धकन लिखे यहां से गोला बनाया, ठीक है, इसी प्रकार आपको, इसी तरह आपको यह फुल पेज कम्प्लीट करना है, एसे आपको बोलते जाना है, ठीक है, और उ की मातरा की आवाज कैसे होती है, जिस भी शब्द पे लगता है, उसकी मातरा की आवाज होती है, उ के लंबा खिचके, बोल बोल के, लिखके, कम्प्लीट कीजिए, ओके चिल्रेन,